ओम घृणी सूर्याय नमः। आप सभी पर सूर्य नारायण की कृपा सदा बनी रहे। आज आप सुनेंगे ज्येष्ठ मास महात्म्य में आगे की कथा, लेकिन उससे पहले आज आप सुनेंगे भगवान शिव की एक पौराणिक कथा। कहानी कुछ इस प्रकार है कि एक बार रावण ने कुबेर को लंका से निकाल दिया। कुबेर को वहां से जाना पड़ा। अपना राज्य और प्रजा खोने की निराशा में उन्होंने शिवजी की पूजा आराधना शुरू कर दी और वो एक शिव भक्त बन गए। भगवान शिव भी अपने भक्तों पर सदा दया का भाव रखते हैं, तो उन पर भी भगवान ने दया का भाव दिखाते हुए उन्हें एक अन्य राज्य और संसार का सारा धन दे दिया। इस प्रकार कुबेर संसार के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए। धन मतलब कुबेर, ये कुछ इस प्रकार देखा जाने लगा, यानी कि जिसके पास धन होता है लोग उसे कुबेर समझते हैं। इस तरह कुबेर शिव जी के महान भक्त बन गए। लेकिन जब भक्त को ये लगने लगे कि वो ही सबसे महान भक्त है, तो समझ जाएं कि अब वह भक्त सब कुछ खोने वाला है। जब भी गर्व किसी भक्त के मन में आ जाता है तो भगवान उस गर्व को खंडित करने में, चूर चूर करने में देर भी नहीं लगाते। कुबेर को अब ये लगने लगा था कि वो शिवजी को इतना कुछ अर्पित करते हैं तो वो एक महानतम भक्त हैं। और बेशक शिवजी ने चढ़ावे में से विभूति के अलावा कभी कुछ भी नहीं छुआ, लेकिन कुबेर खुद को महान समझने लगे क्योंकि वो शिवजी को इतना कुछ चढ़ावे के रूप में भेंट किया करते थे। फिर एक दिन कुबेर शिवजी के पास गए और कहने लगे, हे भोलेनाथ, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ बताइए, मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ। शिवजी ने कहा, तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो? कुछ भी नहीं, क्योंकि मुझे तो किसी भी चीज की आवश्यकता ही नहीं है, मैं ठीक हूँ। हाँ, किंतु मेरा पुत्र गणपति, उन्होंने गणपति की ओर इशारा करते हुए कहा कि मेरा ये पुत्र हमेशा भूखा रहता है, बस इसे अच्छे से भरपेट खिला दो। कुबेर देवता ने सोचा कि ये तो बड़ी सरल बात है। ऐसा कहकर कुबेर गणपति को अपने साथ भोजन कराने के लिए ले गए। उन्होंने गणपति को भोजन कराना शुरू किया। गणपति खाते गए, खाते ही चले गए। कुबेर ने सैकड़ों रसोइयों की व्यवस्था कर दी। भोजन था कि बार बार कम पड़ जाता। बहुत अधिक मात्रा में भोजन बनाना शुरू किया गया और ये सारा का सारा गणपति के आगे परोसा गया और वे खाते रहे। ये सब देखकर कुबेर देवता अब चिंतित हो गए। उन्होंने कहा, रुक जाओ, अगर तुम इतना खाओगे तो तुम्हारा पेट फट जाएगा। गणपति ने कहा, कुबेर जी आप चिंता मत कीजिए, देखिए मैंने एक सांप को एक कमर पेटी के रूप में बांध रखा है, तो आप मेरे पेट की चिंता मत करें, ये नहीं फूटने वाला। मुझे तो जोर से भूख लगी है, आप बस मुझे खाना खिलाइए। आप ही ने तो कहा था ना कि आप मेरी भूख मिटा सकते हैं।
कुबेर ने अपना सारा धन खर्च कर दिया। कहते हैं कि कुबेर ने दूसरे लोगों से भी भोजन मंगवा मंगवा कर गणपति को खिलाया। गणपति ने ये सारा भोजन समाप्त करने के बाद भी कहा, मैं तो अभी भी भूखा हूं, मेरा भोजन कहाँ है? तब कुबेर को अपने विचार के छोटेपन का एहसास हुआ और उसने भगवान शिव के सामने झुकते हुए कहा, भोलेनाथ, मैं समझ गया, मेरा धन आपके सामने एक तिनके के बराबर भी नहीं। जो आपने मुझे दिया उसी का कुछ अंश आपको वापस देकर मैंने खुद को एक महान भक्त समझने की गलती की थी। हे भगवान, मुझे क्षमा कीजिए। तो इस प्रकार भोलेनाथ ने अपने ही भक्त को पहले सब कुछ दिया और जब उस भक्त के मन में अहंकार आ गया तो उसी अहंकार को दूर करने के लिए, खत्म करने के लिए उन्होंने ये लीला रची ताकि उनका भक्त सही रास्ते पर आ जाए। भगवान इसी प्रकार हमारी सहायता करते हैं। भगवान हमारे मन की हर बात जान लेते हैं। भगवान तो अंतर्यामी हैं, इसलिए जब मन में भक्ति हो तो गर्व कभी नहीं करना चाहिए। अब सुनिए एक और अद्भुत कहानी। एक बार जब भगवान शिव योग का संचारण और सृष्टि की संरचना की व्याख्या सप्तऋषियों से कर रहे थे, तब ये एक अद्भुत और सुंदर घटना घटित हुई। सप्तऋषियों में से एक ऋषि, जो बाद में भृगु महर्षि के नाम से प्रसिद्ध हुए, भगवान शिव के एक उत्साही भक्त थे। भगवान शिव सप्तऋषियों के साथ वह जो व्याख्या कर रहे थे, जो कांति सरोवर के किनारे हो रहा था, जिसे कृपा की झील के नाम से भी जाना जाता है, उस जगह पर देवी पार्वती जी भी उपस्थित थीं। भृगु ऋषि हमेशा की तरह सुबह जल्दी आए और वे शिव जी की प्रदक्षिणा अर्थात परिक्रमा करना चाहते थे। पार्वती जी शिव जी के करीब ही बैठी थीं, लेकिन भृगु ऋषि ने देवी पार्वती की परिक्रमा न करते हुए भगवान शिव और देवी पार्वती के बीच में से होकर भगवान शिव की परिक्रमा पूरी की, क्योंकि वे भगवान की ही परिक्रमा करना चाहते थे, देवी पार्वती की नहीं। भगवान शिव तो इससे प्रसन्न हुए, लेकिन देवी पार्वती जी नहीं हुई। उन्हें भृगु ऋषि की ये हरकत पसंद नहीं आई। देवी पार्वती के मन की बात भगवान शिव समझ गए। उन्होंने देवी से कहा कि आप थोड़ा और करीब आ जाइए तो वो आपकी भी परिक्रमा कर लेंगे। पार्वती जी भोलेनाथ के और करीब आ गई। भृगु ऋषि ने देखा कि अब तो परिक्रमा करने के लिए भगवान शिव और देवी पार्वती के बीच में थोड़ी सी भी जगह नहीं बची, तो उन्होंने एक चूहे का रूप धारण कर लिया और देवी पार्वती को बाहर रखते हुए अकेले शिव जी की ही परिक्रमा पूरी कर ली। पार्वती जी इस बात से क्रोधित हो गई। तब भगवान शिव ने उन्हें अपनी जंघा पर बिठा लिया और तब भी भृगु ऋषि ने एक छोटे से पंछी का रूप धारण किया और शिव जी की परिक्रमा पूरी कर ली। अब तक पार्वती जी के क्रोध की सीमा नहीं रही, वो अत्यंत क्रोधित हो चुकी थी। शिव जी ने पार्वती जी को खींचकर खुद में मिला लिया और उन्हें खुद का हिस्सा बना लिया, जिससे उनका आधा हिस्सा शिव बन गया और आधा हिस्सा पार्वती। इस प्रकार वे अर्धनारीश्वर बन गए।
भृगु ऋषि ने ये सब देखा, वे खुद भी पीछे नहीं हटने वाले थे और उन्होंने खुद को देखते ही देखते एक मधुमक्खी के रूप में बना लिया और उनकी दाहिनी टांग का चक्कर लगा लिया। भृगु का ये बचकाना भक्तिभाव देखकर अब शिवजी तो प्रसन्न हुए, लेकिन साथ ही साथ वे भी नहीं चाहते थे कि भृगु ऋषि अपनी भक्ति में इतना खो जाएं कि वो प्रकृति के परम स्वभाव को ही समझ न पाए। तब वे सिद्धासन में बैठ गए। अब तो भृगु ऋषि के पास कोई भी रास्ता नहीं बचा था कि वो सिर्फ शिवजी या उनके शरीर के किसी हिस्से का चक्कर लगा सके। देवी पार्वती को ऋषि की इस ओछी सोच पर बहुत क्रोध आया। उन्होंने ऋषि से कहा कि तुम्हें स्त्रियों से इतना ही परहेज है तो क्यों न तुम्हारे अंदर से स्त्री शक्ति को ही अलग कर दिया जाए। ऐसा कहते ही देवी ने ऋषि से स्त्रीत्व को अलग कर दिया। अब भृगु ऋषि न तो जीवितों में थे न मृत में, उन्हें बड़ी पीड़ा हो रही थी। तब वे माँ पार्वती से क्षमा याचना करने लगे। तब भगवान शिव ने देवी से ऋषि को क्षमा करने के लिए कहा। माता पार्वती ने उन्हें क्षमा कर दिया और बोली, संसार में स्त्री शक्ति के बिना कुछ भी नहीं, बिना स्त्री के प्रकृति भी नहीं, पुरुष भी नहीं, दोनों का होना अनिवार्य है। जो स्त्रियों को सम्मान नहीं देता उसे भी जीने का कोई अधिकार नहीं है। ये थी भगवान शिव से जुड़ी कथाएं। प्रेम से बोलिए भोले शंकर भगवान की जय। अब सुनिए ज्येष्ठ मास महात्म्य में आगे की कथा।
मुनि कहते हैं कि इस जगत की सृष्टि करके ब्रह्मा जी ने पूर्व कल्पों के अनुसार वर्ण, आश्रम, समुद्र, पर्वत और द्वीपों का विभाग किया। देवता, दैत्य तथा सर्प आदि के रूप और स्थान भी पहले की तरह ही बनाए। ब्रह्मा जी के मरीचि नाम से विख्यात जो पुत्र थे, उनके पुत्र कश्यप हुए। उनकी तेरह पत्नियां हुई। वे सब की सब प्रजापति दक्ष की कन्याएं थीं। उनसे देवता, दैत्य और नाग बहुत से पुत्र उत्पन्न हुए। माता अदिति ने त्रिभुवन के स्वामी देवताओं को जन्म दिया। दिति ने दैत्यों को तथा दनु ने महापराक्रमी और भयानक दानवों को उत्पन्न किया। विनता से गरुड़ और अरुण ये दो पुत्र हुए। खसा के पुत्र यक्ष और राक्षस हुए। कद्रु ने नागों को और मुनि ने गंधर्वों को जन्म दिया। क्रोधा से कुल्याएं तथा अरिष्टा से अप्सराएं उत्पन्न हुई। इरा ने ऐरावत आदि हाथियों को उत्पन्न किया। ताम्रा के गर्भ से शेनी आदि कन्याएं पैदा हुई। उन्हीं के पुत्र शेन अर्थात बाज, भास और शुक आदि पक्षी हुए। इला से वृक्ष तथा प्रधा से जल जंतु उत्पन्न हुए। कश्यप मुनि के अदिति के गर्भ से जो संतानें हुई, उनके पुत्र, पौत्र, दौहित्र तथा उनके भी पुत्रों से ये सारा संसार व्याप्त है।
कश्यप जी के पुत्रों में देवता प्रधान हैं। इनमें कुछ तो सात्विक हैं, कुछ राजस हैं और कुछ तामस हैं। ब्रह्मवेत्ताओं में श्रेष्ठ परमेष्ठी प्रजापति ब्रह्मा जी ने देवताओं को यज्ञ भाग का भोक्ता तथा त्रिभुवन का स्वामी बनाया, परंतु उनके सौतेले भाई दैत्यों, दानवों और राक्षसों ने एक साथ मिलकर उन्हें ही कष्ट पहुंचाना आरंभ कर दिया। इस कारण एक हजार दिव्य वर्षों तक उनमें बड़ा भयंकर युद्ध हुआ। अंत में देवता पराजित हुए और बलवान दैत्यों तथा दानवों को विजय प्राप्त हुई। अपने पुत्रों को दैत्यों और दानवों के द्वारा पराजित और त्रिभुवन के राज्याधिकार से वंचित तथा उनका यज्ञ भाग छिन गया, ये देखकर माता अदिति अत्यंत शोक से पीड़ित हो गई। फिर उन्होंने भगवान सूर्य की आराधना के लिए महान प्रयास आरंभ कर दिया। वे नियमित आहार करती हुई कठिन नियमों का पालन और आकाश में स्थित तेजो राशि भगवान सूर्य की स्तुति करने लगी। इस प्रकार माता अदिति बोली, हे भगवान, आप अत्यंत सूक्ष्म सुनहरी आभा से युक्त दिव्य शरीर धारण करते हैं, आपको नमस्कार है। आप तेजस स्वरूप तपस्वियों के ईश्वर, तेजस्वियों के ईश्वर, तेज के आधार और सनातन पुरुष हैं, आपको प्रणाम है। हे गोपते, आप जगत का उपकार करने के लिए जब अपनी किरणों से पृथ्वी का जल ग्रहण करते हैं, उस समय आपका जो तीव्र रूप प्रकट होता है, मैं उसे नमस्कार करती हूँ। आठ महीनों तक सोममय रस को ग्रहण करने के लिए आप जो अत्यंत तीव्र रूप धारण करते हैं, मैं उसे प्रणाम करती हूँ। हे भास्कर, उसी संपूर्ण रस को बरसाने के लिए जब आप छोड़ने को तत्पर होते हैं, उस समय आपका जो तृप्तिकारक मेघ रूप प्रकट होता है, उसको मेरा नमस्कार है। इस प्रकार जल की वर्षा से उत्पन्न हुए सभी प्रकार के अन्नों को पकाने के लिए आप जो भास्कर रूप धारण करते हैं, उसे मैं प्रणाम करती हूँ। हे तरणे, जड़हन धान की वृद्धि के लिए जो आप पाला गिराने आदि के कारण अत्यंत शीतल रूप धारण करते हैं, उसको मेरा नमस्कार है। हे सूर्यदेव, वसंत ऋतु में जो आपका सौम्य रूप प्रकट होता है, जिसमें ना अधिक गर्मी होती है ना अधिक सर्दी, उसे मेरा बारंबार नमस्कार है। जो संपूर्ण देवताओं तथा पितरों को तृप्त करने वाला और अनाज को पकाने वाला है, आपके उस रूप को नमस्कार है। जो रूप लताओं और वृक्षों का एकमात्र जीवनदाता तथा अमृतमय है, जिसे देवता और पितर पान करते हैं, आपके उस सोम रूप को नमस्कार है। आपका यह विश्वमय स्वरूप ताप और तृप्ति प्रदान करने वाले अग्नि और सोम के द्वारा व्याप्त है, आपको नमस्कार है। हे विभावसो, आपका जो रूप ऋक, यजु और साममय तेजों की एकता से इस संपूर्ण विश्व को तपाता है तथा जो वेद त्रयी स्वरूप है, उसको मेरा नमस्कार है। तथा जो उससे भी उत्कृष्ट रूप है, जिसे ओम कहकर पुकारा जाता है, जो अस्थूल, अनंत और निर्मल है, उस सदात्मा को नमस्कार है।
इस प्रकार देवी अदिति नियम पूर्वक रहकर दिन रात सूर्यदेव की स्तुति करने लगी। उनकी आराधना की इच्छा से वे प्रतिदिन निराहार ही रहती थी। इसके बाद बहुत सारा समय बीतने पर भगवान सूर्य ने दक्ष कन्या अदिति को आकाश में प्रत्यक्ष दर्शन दिया। देवी अदिति ने देखा कि आकाश से पृथ्वी तक तेज का एक महान पुंज स्थित है। प्रज्वलित ज्वालाओं के कारण उसकी ओर देखना कठिन हो रहा है। उन्हें देखकर देवी अदिति को बड़ा भय हुआ। फिर वे बोली, हे गोपते, आप मुझ पर प्रसन्न हो। मैं पहले आकाश में आपको जिस प्रकार देखती थी वैसे आज नहीं देख पाती। इस समय यहाँ भूतल पर मुझे केवल तेज का ही समुदाय दिखाई दे रहा है। हे दिवाकर, मुझ पर कृपा कीजिए जिससे आपके रूप का दर्शन मैं कर सकूं। हे भक्तवत्सल प्रभु, मैं तो आपकी भक्त हूँ और आप मेरे पुत्रों की रक्षा कीजिए। आप ही ब्रह्मा होकर इस संपूर्ण विश्व की सृष्टि करते हैं। आप ही पालन करने के लिए तत्पर होकर सदा इसकी रक्षा करते हैं और अंत में सब कुछ ये आप में ही लीन हो जाता है। संपूर्ण लोकों में आपके सिवा दूसरी कोई गति नहीं है। आप ही श्री ब्रह्मा, विष्णु, शिव, इंद्र, कुबेर, यम, वरुण, वायु, चंद्रमा, अग्नि, आकाश, पर्वत और समुद्र हैं। आपका तेज सबका आत्मा है। आपकी क्या स्तुति की जाए प्रभु? हे यज्ञेश्वर, प्रतिदिन अपने कर्म में लगे हुए ब्राह्मण तरह तरह के पदों से आपकी स्तुति करते हुए यजन किया करते हैं। जिन्होंने अपने मन को अपने वश में कर लिया है, वे योगनिष्ठ पुरुष योग मार्ग से आपका ही ध्यान करते हुए परम पद को प्राप्त होते हैं। आप विश्व को ताप देते, उसे पकाते, उसकी रक्षा करते और उसे भस्म कर डालते हैं। फिर आप ही जल गर्भित शीतल किरणों द्वारा इस विश्व को प्रकट करते और आनंद देते हैं। कमल योनि ब्रह्मा जी के रूप में आप ही सृष्टि करते हैं। श्री विष्णु नाम से आप ही पालन करते हैं और कल्पांत में रुद्र रूप धारण करके आप ही संपूर्ण जगत का संहार करते हैं। मुनि कहते हैं कि इसके बाद भगवान सूर्य अपने उस तेज से प्रकट हुए। उस समय वे तपाए हुए तांबे की तरह कांतिमान दिखाई देते थे। देवी अदिति उनका दर्शन करके चरणों में गिर पड़ी। तब भगवान सूर्य कहने लगे, देवी, तुम्हारी जो इच्छा हो वह वर मुझसे मांग लो। तब देवी अदिति घुटने के बल से पृथ्वी पर बैठ गई और मस्तक झुकाकर प्रणाम करके वरदायक भगवान सूर्य से बोली, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि महिलाओं को, स्त्रियों को कभी भी साष्टांग दंडवत प्रणाम नहीं करना चाहिए। तब देवी बोली, हे सूर्यदेव, आप प्रसन्न हो। अधिक बलवान दैत्यों और दानवों ने मेरे पुत्रों के हाथ से त्रिभुवन का राज्य और यज्ञ भाग छीन लिए हैं। गोपते, उन्हें प्राप्त कराने के निमित्त आप मुझ पर कृपा करें। आप अपने अंश से देवताओं के बंधु होकर उनके शत्रुओं का नाश कर दीजिए। प्रभु, आप ऐसी कृपा करें जिससे मेरे पुत्र पुनः यज्ञ भाग के भोक्ता तथा त्रिभुवन के स्वामी हो जाएं।
तब भगवान सूर्य ने देवी अदिति से प्रसन्न होकर कहा, देवी, मैं अपने सहस्त्र अंशों सहित तुम्हारे गर्भ से अवतरित होकर तुम्हारे पुत्र के शत्रुओं का नाश करूंगा। ऐसा कहकर भगवान सूर्य वहीं अंतर्ध्यान हो गए और देवी अदिति भी संपूर्ण मनोरथ सिद्ध हो जाने के कारण तपस्या से निवृत्त हो गई। इसके बाद सूर्य देव की सुषुम्ना नाम वाली किरण, जो सहस्त्र किरणों का समुदाय थी, देव माता अदिति के गर्भ में अवतरित हुई। देव माता अदिति एकाग्रचित्त होकर कृच्छ और चांद्रायण आदि व्रतों का पालन करने लगी और अत्यंत पवित्रता पूर्वक उस गर्भ को धारण किए रही। ये देखकर महर्षि कश्यप ने एक दिन कुछ क्रोधित होकर कहा कि तुम नित्य उपवास करके अपने गर्भ के बच्चे को क्यों मार डालती हो?
हरे कृष्णा। आज के अध्याय में बस इतना ही। इसके आगे की कथा आप सभी आने वाले अध्याय में सुनिएगा।